सो हेलो गाइस, मेरा नाम है Saji Saifi and you are watching Gyan Drops. दोस्तों, अगर आप upi lite use करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, because कुछ दिन पहले RBI ने एक अनाउंसमेंट किया था और उस अनाउंसमेंट के अंदर RBI ने कहा था कि वो Upi Limit को इंक्रीज़ करने वाला है एंड फाइनली Upi Limit को इंक्रीज़ कर दिया गया है। और ये जो Upi Limit इंक्रीज़ की गई है ये upi lite के ऊपर की गई है। तो फिलहाल अभी पहले कितनी लिमिट थी और अभी कितनी लिमिट को बढ़ा दिया गया है, आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। और जो ये लिमिट बढ़ी है आपको ये कहाँ देखने को मिलेगी और आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है इसके बारे में भी हम जानेंगे इसी वीडियो के अंदर। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप upi lite के बारे में नहीं जानते हैं कि upi lite क्या है, इसको किस तरह से यूज़ करना है, किस तरह से फ़ोन पे के ऊपर upi lite के अकाउंट को बनाना है और फिर किस तरह से फ़ोन पे के ऊपर upi lite के अकाउंट को मैनेज करना है, तो मैं ऑलरेडी इस टॉपिक पे एक वीडियो बना चुका हूं और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। आप डायरेक्टली उस लिंक पर क्लिक करके upi lite account के बारे में सब कुछ डिटेल में जान सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब फाइनली बात करते हैं कि आखिरकार RBI ने upi lite की लिमिट को कितना इंक्रीज कर दिया है और ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा। तो सिंपली इसके लिए आपको फ़ोन पे एप्लीकेशन के अंदर आना है एंड जैसे ही आप फ़ोन पे एप्लीकेशन के अंदर आते हैं तो आपको यहाँ प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है एंड जैसे ही आप प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद यहाँ आपको upi lite का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली यहाँ आपको ऐड मनी पर क्लिक करना है एंड जैसे ही आप ऐड मनी पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आप देख सकते हैं तो यहाँ आपको जो पहले लिमिट मिल रही थी upi lite के ऊपर मैक्सिमम टू हंड्रेड रुपीज़ की मिल रही थी। टू हंड्रेड रुपीज़ का मतलब ये है कि आप upi lite के थ्रू एक बार में मैक्सिमम टू हंड्रेड रुपीज़ तक का पेमेंट कर सकते हैं। एंड upi lite के अंदर पेमेंट किस तरह से करते हैं उस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया, जो ऑलरेडी मैं पहले ही अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूं। लेकिन फिलहाल अभी नई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, फिलहाल जो अभी मैक्सिमम लिमिट आपको upi lite के ऊपर मिल रही है एक बार के पेमेंट के लिए वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ कर दी गई है। पहले टू हंड्रेड रुपीज़ थी और अभी बढ़ा के इसको RBI ने फाइव हंड्रेड रुपीज़ कर दिया है। एंड सो इस वीडियो के अंदर मैं आपको शॉर्टकट में बता दूं कि upi lite use करने का क्या फ़ायदा है। सपोज कीजिए अगर आप मार्केट के अंदर दस रुपये बीस रुपये का कोई भी आइटम बाई करते हैं तो आप upi lite के थ्रू बिना किसी ओटीपी के, बिना किसी एम पिन के, बिना किसी यूपीआई पिन के डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं। यही फ़ायदा होता है upi lite का। एंड सो जब आप upi lite से पेमेंट करते हैं तो पेमेंट होने के जो सक्सेस रेट हैं वो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट है। एंड जैसा कि दोस्तों इसका नाम upi lite है, तो upi lite का मतलब ये होता है कि ये जो सर्वर यूज़ करता है पेमेंट करने के दौरान upi lite, वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट वर्क करता है और यहाँ पेमेंट फेल होने के चांस लगभग ना के बराबर होते हैं। तो अगर आप दस बीस पचास सौ रुपये का मार्केट के अंदर आइटम बाई करते हैं, चाय वगैरह पीते रहते हैं इधर उधर बैठ के रेस्टोरेंट पे, तब आपके लिए upi lite बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। मेरे हिसाब से आपको upi lite को एक्टिवेट करके रखना चाहिए, बुरे वक्त में आपके ये बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो किस तरह से आपको इसे एक्टिवेट करना है, किस तरह से इसको यूज़ करना है, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आप उस लिंक पर क्लिक कीजिए और डायरेक्टली upi lite के बारे में फुल डिटेल में सारी की सारी चीज़ें सीख सकते हैं आप उस वीडियो से। दोस्तों अभी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आपने कभी upi lite को यूज़ किया है या नहीं किया है।